अब तक आपने सुना होगा कि फलाने ने सरकारी जमीन पर कब्जा कर लिया, लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि फलाने की जमीन में सरकार ने कब्जा कर लिया?
कुछ दिन पहले आप लोग कलेक्टर के पास गए थे, वहाँ आप लोगों ने आवेदन किया था, तो किस तरह का आवेदन था और उस आवेदन के बाद
लेकिन ये हुआ है।
हम लोग लिखे थे कलेक्टर महोदय को कि
सरकार से अपनी जमीन छुड़ाने के लिए एक आदिवासी परिवार 72 सालों से लड़ाई लड़ रहा है।
भूस्वामी जमीन का मुआवजा दिया जाता है, तो जमीन को घेर रखे हैं,
इसमें उनकी 2 पुश्तें निकल गई, लेकिन अब तक उन्हें न्याय नहीं मिला।
करने नहीं बोल रहा है और आप करने से मना कर रहे हैं। इसलिए हम लोग कलेक्टर महोदय के पास गए थे और ये आवेदन किए।
मामला जशपुर जिले के फरसाबहार विकास खंड के बलुआ बहार गांव का है।
आवेदन में कलेक्टर महोदय ने DFO से बातचीत किए और हम लोग को बताया कि जाओ फोन कर दिया हूँ।
उस गांव के विलोकन सोरेंग की 4 एकड़ जमीन पर वन विभाग ने 1950 से कब्जा किया हुआ है।
ये किस तरह का मामला है, कितनी जमीन है जिस पर वन विभाग ने कब्जा कर रखा है और कब से कब्जा कर रखा है और कितनी पीढ़ियां गुजर गई लड़ाई करते करते, थोड़ा सा बताइएगा।
ये जमीन आवेदक को 1945 से प्राप्त है और 1945 से के बाद 1950 में वन विभाग को शासन के द्वारा हैंडओवर किया गया है। तब से वन विभाग ने उस जमीन को 50 से ही घेर रखा है और आवेदक उसमें से अभी भी फिलहाल में पाँच एक एकड़ जमीन पर पूर्ण आवेदक का कब्जा है और 3 एकड़ पर वन विभाग का लगभग कब्जा है।
एक खास बात यह है कि आपके पास जमीन की ऋण पुस्तिका है, किसान किताब है, सारे दस्तावेज भी हैं, तो वन विभाग इसको मानने को तैयार नहीं है क्या?
जी हाँ, जी जी। देखिए, वन विभाग के पास कोई अब जवाब नहीं है। जब से ये प्रकरण कोर्ट माने न्यायपालिक कार्यपालिका में लगा है, तब से कार्यपालिका के द्वारा वन विभाग से जवाब मांगा जा रहा है कि इस संबंध में आप अपना प्रतिवेदन भेजें ताकि आवेदक को इसका संपूर्ण भुगतान, मुआवजा भुगतान किया जा सके। किंतु उस संबंध में वन विभाग का कहना है कि यह जमीन का पट्टा को निरस्त कर दिया जाए। तो उसके संबंध में कार्यपालिका ने लिखा है कि आज के तारीख में कोई भी भूस्वामी का पट्टा निरस्त नहीं किया जा सकता। ऐसा प्रतिवेदन कार्यपालिका के द्वारा दिया दिया गया।
कितने साल हो गए ऐसा, मतलब
ये करीबन दो हजार, ये एक हजार दस, दो हजार दस से,
2010 की 2001
दो हजार दस, दस से ये प्रकरण चल रहा है।
अच्छा, 2010 से प्रकरण चल रहा है।
हाँ, 2010 से चल रहा है।
अच्छा, तो ये किसने लिखा कि पट्टा निरस्त नहीं किया जा सकता है?
इस संबंध में कलेक्टर महोदय भी लिखे हैं और एसडीएम भी लिखे हैं।
अच्छा, कि, कि हम पट, तो ये पट्टा निरस्त करने की मांग क्यों कर रहे हैं वन विभाग वाले?
वो, वो लोग वन विभाग वाले का वो लोग इसलिए कर रहे हैं कि भाई उनका जो भ्रष्टाचार का उजागर, वो जो, जो भ्रष्टाचार हुआ है वो उसका उजागर ना हो कह करके।
कुल मिलाकर के कि वन विभाग आपके पट्टे को मानने को तैयार नहीं है।
हम मानने को तैयार नहीं है।
जी, तो आप लोगों ने आवेदन लगाया है, अभी अभी इसकी जांच हुई है,
अब देखना यह है कि इनकी ये लड़ाई कहाँ तक जाती है और कितने पुश्ते निकल जाने के बाद सरकार
कुछ दिन पहले इसकी जांच हुई थी ना, तो ये, ये जांच करने लोग आए थे,
जांच करने लोग आए।
इनकी ज़मीन वापस करती है।
तो अब तो अभी।